जय माँ। श्री औरोबिंदो आश्रम में 21 फरवरी दर्शन दिवस है। बहुत बड़ा सा धन्य दिवस। एक साधक लंबे समय से यही दिन की प्रतीक्षा में था। प्रतीक्षा में रहते हुए एक अचानक मुश्किल आ गई। वो साधक के नितंब के एक भाग पर थोड़ी ऐसी बात, ऐसा कोई दर्द होने लगा कि वो बैठने में और सोने में कष्ट महसूस करने लगा। उनको लगता था कोई ग्रंथि, कोई गांठ वहाँ पे बन रही है, लेकिन वो श्रद्धा से रोज रात सोने से पहले श्री माता जी से प्रार्थना करता, ये बड़ी समस्या है। यदि दर्शन दिन के समय पर ये गांठ ऐसे ही रही तो मैं नहीं चल पाऊंगा और पथारी में ही रहूंगा। मैं दर्शन कैसे करूंगा? रोज वो श्री माता जी से मदद की प्रार्थना करता और सो जाता। और फिर कब क्या हुआ कुछ मालूम नहीं हुआ। वो साधक बहुत अच्छी तरह से समझ रहा था कि वो जो गांठ थी वो अपनी जगह से तीन इंच नीचे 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 जा रही थी और किसी भी प्रकार के दर्द के बिना दो तीन दिन में वो वहाँ से बर्स्ट हो गई और उसके ऊपर का जो घा था वो भी अच्छा हो गया। साधक ने श्री माता जी से पूछा, माँ, क्या ऐसी कोई ग्रंथि शरीर में हो वो खिसक सकती है? श्री माता जी ने जवाब दिया, सब कुछ शक्य है। हमारा तार्किक मन ही सीमा बांध लेता है। यदि तुम आंतरिक माँ को, भीतरी माँ को खरे दिल से प्रार्थना करो और बाद में अपार श्रद्धा रखो तो तुम्हारे दर्द की पीड़ा माँ की जिम्मेवारी बन जाती है। हमारे अंदर की दिव्य चैतन्य शक्ति में कोई भी शंका या कोई भी डाउट रखे बिना उसमें पूरी श्रद्धा रखो तो स्थूल शरीर की ग्रहणशीलता अद्भुत परिणाम दे सकती है। तुमने देखा ना बेटा, मैं जो बोल रही हूँ वो हो गया है। श्री माता जी साधक के मस्तक पर वात्सल्य से अपना हस्त रखकर तल्लीन हो गई और साधक चैतन्य के आनंद में रममाण हो गया। जय माँ।